शाम को जब मेरे हस्बैंड घर आते हैं तो उनके लिए मैं कुछ ना कुछ स्नैक्स में ज़रूर बनाती हूँ, क्योंकि शाम को ना भूख भी लगाती है और हमारे बच्चे ट्यूशन पढ़ते हैं, खेलते हैं, तो उन्हें भी भूख लगाती है छोटी छोटी सी, है ना। तो उसके लिए आज ना मैं बहुत ही बढ़िया सा हेल्दी सा नाश्ता बनाने वाली हूँ। मैं किचन में आई तो मैंने देखा कि मेरे पास तो रखी हुई थी पिसी हुई पालक, जिसको मुझे यूज़ करना था। फिर क्या, मैंने एक बर्तन उठाया, उसमें मैंने डाला सूजी। मैंने कहा सूजी आ जाओ, तुमको एक बर्तन में डालते हैं। उसके बाद मैंने सूजी में डाल दिया यहाँ पर चावल का आटा। अब मैंने दोनों को अच्छे से मिला लिया, जैसे देवरानी जेठानी मिलती है ना, ऐसे दोनों को मिला लिया मैंने। साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा फेंटा हुआ दही। दही डालने के बाद मैंने मिक्स किया और बस थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ना एक सॉफ्ट सा बैटर तैयार कर लिया है। बहुत बढ़िया सा देखिए ये बैटर तैयार कर लिया है। और आज का नाश्ता ना बहुत ही हेल्दी होने वाला है, तो बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है, क्रंची सा। अब आप लोग सोच रहे होंगे इतना तो बता रही है, नाम तो बता ही नहीं रही है ना, तो नाम भी आपको पता लगेगा, बस थोड़ा सा वेट करिए। तो यहाँ पर हमारी सूजी फूल रही, तब तक मैंने सोचा चलो भाई कुछ सब्जियाँ ही चॉप कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने निकाला प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया। जो भी सब्जियाँ ऐड करनी है वो हम ऐड कर सकते हैं। बीन्स भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। और इस प्याज ने तो यार मुझे रुला ही दिया, मेरी आंखों में आंसू ला दिए इस प्याज ने तो। चलो प्याज तुम अब अच्छे से क्रश हो जाओ इसमें, ठीक है। अच्छे से मैंने ना प्याज को चॉप कर दिया, साथ में हरी मिर्च भी डाल दी। लो अब मज़े लो तुम प्याज, है ना, हरी मिर्च के साथ में। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें चॉप कर ली। उसके बाद मैंने इस बैटर को खोल के देखा तो भैया ये तो अच्छे से फूल चुका था। फिर मैंने जो भी सब्जियां चॉप की थी सभी चीज़ें मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दी। और हमारे पास थी पालक, जो कि हमारे इस नाश्ते को ना बहुत ही हेल्दी बनाएगा और बहुत ही देखने में तो एकदम मतलब बहुत अच्छा लग रहा है, ये ग्रीन ग्रीन सा बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने प्याज को, पालक को भी इसमें मिक्स कर दिया। अब मैंने इसमें डाला थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च पाउडर, हींग ज़रूर डालिएगा हींग। और इसमें मैंने डाल दिया सौंफ। सौंफ जो है हमारा टेस्ट बहुत ही बढ़िया कर देगी इस नाश्ते का। सौंफ डालने के बाद मैंने थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रखा। उसके बाद मैंने गैस को ऑन किया। यहाँ पर मैंने लिया अप्पे मेकर, जो कि अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके ना चीले भी बना सकते हैं, जो कि बिल्कुल ऑयल फ्री होंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें अप्पे मेकर में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया। उसके बाद मैंने पूरे स्टैंड में ना इसको अच्छे से इस बैटर को रख दिया और अच्छे से इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए अप्पे मेकर के साथ मेरे जो स्पैटुला है ना इसी के साथ में ही आया था ये। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं यहाँ से इस तरह से दोनों तरफ से सेक लूँगी। बहुत ही अच्छा सा क्रंची सा बनता है, बहुत मज़ा आएगा इसको खाने में। तो ये क्रंची सा हो जाएगा और क्योंकि इसमें मैंने इसीलिए चावल का आटा डाला था, जो हमारे नाश्ता है ना ये बहुत ही क्रंची सा बनेगा, है ना। तो चलो इसको हम अच्छे से सेक लेते हैं। साथ ही मैंने इसके बनाया है टमाटर की चटनी, अदरक और अदरक और लहसुन वाली चटनी भी बनाई है मैंने, तो बहुत मज़ा आने वाला है खाने। आज तो मेरे हस्बैंड मेरी तारीफ़ किए बिना रहेंगे ही नहीं, मेरी तारीफ़ नहीं करते हैं ना, आज देखते हैं कैसे तारीफ़ नहीं करते हैं इस नाश्ते को खाने के बाद। तो ये हमारे अब पालक के अप्पे बन के हो गए हैं तैयार। कैसे लगे गाइस आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ में मैंने इसके लिए टमाटर की चटनी और टोमेटो सॉस। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दिया। मुँह में पानी आ रहा है भाई, जल्दी से खा लें, खा लें इसको। और खाने के बाद तो इसका स्वाद क्या गजब का है। और मैंने इस रेसिपी को नाम दिया है स्पाइनच ग्लोब। आप क्या नाम देंगे इस रेसिपी को हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।